तो दोस्तों ऑकस के घटना और ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस के बीच में हुए न्यूक्लियर पावर Submarine के डील के बाद फ्रांस काफी अधिक नाराज है। ऐसे में फ्रांस के तरफ से अपना नाराजगी जताने के लिए कई तरीके के स्टेप भी उठाया गया है। लेकिन दोस्तों माना जा रहा है कि इस घटना के बाद अब फ्रांस भारत के साथ काफी अधिक क्लोज हो गया है। और दोस्तों अब रिपोर्टों में बताया जा रहा है कि भारत के द्वारा भी फ्रांस के Barracuda class nuclear power attack सबमरीनों को लेकर इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इन्हीं खबरों के बारे में बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि Barracuda class के Submarine इतना महत्वपूर्ण क्यों है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों 23 सितंबर के BFM TV के रिपोर्ट के मुताबिक फ्रांस के Naval Group और ऑस्ट्रेलिया के बीच में सबमरीनों के डील को रद्द होने के बाद इंडिया के द्वारा उन Barracuda class सबमरीनों को लेकर इंटरेस्ट दिखाया जा सकता है। तो दोस्तों Barracuda class के Submarine असल में फ्रांस के नेवल एविएशन Naval Group, जो कि पहले DCNS के नाम से पहचाना जाता था, उसके द्वारा डिजाइन और डेवलप किया गया है और ये French Navy में एग्जिस्टिंग Rubis-class सबमरीनों को रिप्लेस करने के लिए ही बनाया गया है। 22 December 2006 के दिन French government के तरफ से करीबन 7.9 बिलियन यूरो के लागत से 6 Barracuda class सबमरीनों को Naval Group से खरीदने का इरादा बनाया गया और इस इरादे के तहत 2007 से फ्रांस के Naval Group के द्वारा Barracuda class के सबमरीनों के कंस्ट्रक्शन का काम शुरू किया गया। इस क्लास के पहले Submarine 2019 में French Navy में कमीशन किया गया। दोस्तों Barracuda class submarine में Naval Group के तरफ से कई तरीके के इंप्रूवमेंट किया गया और कई तरीके के नए इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया गया, जिस वजह से इन सबमरीनों को फ्रांस के Rubis क्लास के सबमरीनों की तुलना में अधिक आधुनिक और कई तरीके के महत्वपूर्ण फीचर से लैस Submarine भी कहा जाता है। इवन दोस्तों आपको जान के हैरानी ये भी होगा कि जो Barracuda class के Submarine में इस्तेमाल होने वाला न्यूक्लियर reactor है, इसे कम से कम सात से दस साल के अंदर एक बार रिफ्यूल करना पड़ता है, जिस वजह से इन सबमरीनों के ऑपरेशनल रेडीनेस अन्य किसी भी न्यूक्लियर attack submarine की तुलना में काफी अधिक है। मतलब एक बार Submarine को पानी में उतारने के बाद सात से दस साल तक इसमें रिफ्यूल का आवश्यकता नहीं है और इस वजह से ये Submarine लगभग अनलिमिटेड तरीके से पानी के नीचे रह सकता है, पर सब कुछ डिपेंड करता है Submarine के अंदर तैनात क्रू के ऊपर। दोस्तों इन सबमरीनों को इन सात से दस साल के अंदर माइनर मेंटेनेंस से ही गुजारा जाता है, जबकि हर सात से दस साल में Submarine के एक मेजर ओवरऑल किया जाता है। दोस्तों ये जो Barracuda class के Submarine है, ये असल में Suffren-class के सबमरीनों से कई तरीके के technology को एडॉप्ट किया है, जिनमें पंप जेट प्रोपल्सन सिस्टम एक प्रमुख technology है। दोस्तों ये जो Submarine है ये रीडाउटेबल क्लास के सबमरीनों के तुलना में करीबन एक बटा एक हजार गुना कम नॉइज पैदा करता है, जो कि समुद्र के नीचे पाए जाने वाले झींगे मतलब श्रिम्प के द्वारा पैदा किया गया नॉइज के बराबर है। इस वजह से ऐसे सबमरीनों को दुश्मन के सोनार सिस्टमों के द्वारा पकड़ पाना लगभग नामुमकिन है। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इन सबमरीनों में दुश्मन के स्टेल्थ सबमरीनों को डिटेक्ट करने का क्षमता किसी भी अन्य सबमरीनों के तुलना में काफी अधिक है और ये अन्य सबमरीनों की तुलना में करीबन दस गुना अधिक तेजी से दुश्मन के सबमरीनों को या फिर सेंसिटिव नॉइज को सुन सकता है। दोस्तों Barracuda सबमरीनों में फ्रांस के द्वारा नया नया इक्विपमेंटों को लगाया गया है, जिसके बदौलत ये Submarine नेवल क्रूज मिसाइलों को भी दाग सकता है, जिसका रेंज एक किलोमीटर या उससे अधिक है। न्यूक्लियर पावर ये attack submarine में टॉर्पेडो ट्यूब लॉन्च क्रूज मिसाइलों को लगाया गया है, जिनमें स्कैल्प के नेवल वर्जन भी शामिल है। दोस्तों, ये मिसाइल करीबन 620 माइल या फिर 1000 किलोमीटर दूर तक स्ट्रेटेजिक ग्राउंड टारगेटों को निशाना बनाने में सक्षम है। इन सबमरीनों को ऐसे डिज़ाइन किया गया है कि ये कई तरीके के मिशनों को अंजाम दे सके, जिस वजह से ऐसे सबमरीनों को मल्टी रोल सबमरीन भी कहा जा सकता है। रिपोर्टों के मुताबिक ये जो सबमरीन है, ये anti surface, anti submarine warfare, land attack, intelligence gathering, crisis management और स्पेशल ऑपरेशनों को अंजाम दे सकता है। इवन दोस्तों, रिपोर्टों के मुताबिक स्पेशल ऑपरेशनों को अंजाम देने के लिए Barracuda class के सबमरीन करीबन 12 एडिशनल कमांडोज को भी कैरी कर सकता है, जो सबमरीन में ही बना हुआ मोबाइल पॉड से मिशनों को अंजाम देने के लिए समुद्र के अंदर उतर भी सकते हैं। दोस्तों, Barracuda class के सबमरीनों को कोवर्ट ऑपरेशनों में सबसे बेहतरीन सबमरीन के रूप में देखा जाता है। इवन कई कई एक्सपर्टों का तो मानना यह भी है कि इन सबमरीनों में कोवर्ट ऑपरेशनों को अंजाम देने के लिए जिस तरीके के तकनीक का इस्तेमाल किया गया है, वो अमेरिकी और ब्रिटेन के सबमरीनों में भी नहीं है। इवन इन सबमरीनों में इस्तेमाल होने वाले प्रोपल्सन सिस्टमों को भी काफ़ी महत्वपूर्ण और खास बताया जाता है और रिपोर्टों के मुताबिक ऐसे प्रोपल्सन सिस्टम सिर्फ़ अमेरिकी और ब्रिटेन के ही नया जनरेशन के सबमरीनों में है। दोस्तों, भारत की अगर आवश्यकताओं को देखा जाए तो भारत द्वारा फ़िलहाल नए नए सबमरीनों को अपने बेड़े में शामिल करने के लिए कई तरीके के प्रोजेक्टों को रन किया जा रहा है। भारत के फ्यूचर सबमरीनों के प्रोजेक्ट को ही अगर देख ले तो सबसे पहले प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत भारत द्वारा छह कन्वेंशनल सबमरीनों को अपने बेड़े में शामिल करना है, जो कि नॉन न्यूक्लियर मतलब डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन होगा। दूसरी तरफ़ भारत अपने न्यूक्लियर पावर attack submarine के फ्लीट को भी मज़बूत करना चाहता है, जो फ़िलहाल भारत के पास एक भी नहीं है। भारत द्वारा न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए रशिया से लीज में एक सबमरीन लिया गया था, जिसे हाल ही में ही रशिया को फिर से वापस करना पड़ा। दूसरी तरफ़ भारत द्वारा और एक सबमरीन रशिया से लीज में लिया गया है, जो रशिया में बन रहा है और शायद आने वाले कुछ सालों में इंडिया को वो रशिया के द्वारा हैंडओवर कर दिया जाए। पर दोस्तों, इंडिया जैसे बड़े देश जिसके पास इतना बड़ा नेवी है और लीज से अपनी आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर सकता। जबकि दूसरी तरफ़ इंडिया के द्वारा जब तीन एयरक्राफ्ट कैरियरों को एक साथ ऑपरेट करने का इरादा बनाया जा रहा है तो ऐसे एयरक्राफ्ट कैरियर के स्ट्राइक ग्रुपों में न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों की भी आवश्यकता है और इस वजह से इंडिया की तरफ़ से इंडिजीनियस SSN मतलब न्यूक्लियर पावर attack submarine के प्रोजेक्ट को भी आगे बढ़ाने का इरादा बनाया गया है। कई कई जगहों में इन प्रोजेक्टों को प्रोजेक्ट 76 भी कहा जाता है, जबकि कई कई जगहों में इसे project 75 alpha भी कहा जाता है। प्रोजेक्ट के अंतर्गत भारत छह न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों को अपने बेड़े के लिए बनाना चाहता है, जो टोटली इंडिजीनियस होगा। ऐसे इंडिजीनियस सबमरीनों के लिए भारत को विदेशी मदद का भी आवश्यकता है और मदद स्वरूप फ्रांस अभी एक भारत का महत्वपूर्ण पार्टनर बन सकता है। दोस्तों, इवन आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि Barracuda class सबमरीनों को लेकर भारत का जो इंटरेस्ट का बात कहा जा रहा है, ये अब तक के दुनिया में बने हुए सबसे छोटे आकार के न्यूक्लियर पावर attack submarine है। जबकि प्रोजेक्ट 75 आई मतलब डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन के टेंडर में फ्रांस के द्वारा जब भागीदारी अपनाया गया तो कई तरीके के खबर भी खुल के सामने आया था, जिनमें स्कॉर्पियन क्लास के लंबे आकार के सबमरीन के ऑफ़र के अलावा XMS three class submarine और Barracuda class के नॉन न्यूक्लियर सबमरीनों के ऑफ़र का बात भी उठाया गया था।
दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल अब तक दुनिया के इतिहास में कोई भी देश किसी अन्य देश को न्यूक्लियर पावर सबमरीनों को नहीं बेचा है। इवन रशिया के द्वारा भी भारत को जब न्यूक्लियर पावर Submarine दिया गया तब भी लीज में लिया गया था, ना कि भारत को इसका technology दिया गया और ना ही इसके डायरेक्टली सेल भारत को किया गया। पर अमेरिका और ब्रिटेन के तरफ से ऑस्ट्रेलिया के साथ न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों को लेकर जो डील किया गया वो अब एक ऐसा ट्रेंड को सेट कर रहा है जो आने वाले समय में अन्य देशों द्वारा भी अपनाया जाएगा और अपने एलाई देशों में न्यूक्लियर पावर सबमरीनों का सप्लाई किया जाएगा। इस वजह से माना यह जा रहा है कि फ्रांस के साथ अगर भारत आगे बढ़ता है तो ये ऑफर अब non nuclear Barracuda class submarine से आगे बढ़ के न्यूक्लियर Barracuda class submarine तक भी बढ़ सकता है। इवन फ्रांस की तरफ से पहले भी जताया जा चुका है कि फ्रांस भारत के साथ क्लोज तरीन एलाई के संबंध रखते हुए भारत को टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट करने के साथ साथ कई तरीके के हथियारों के डेवलपमेंट में भी भरपूर मदद करेगा। ऐसा मदद अब न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों के डेवलपमेंट को लेकर भी देखा जा रहा है। पर दोस्तों, जिस तरीके से भारत द्वारा अब तक प्रोजेक्ट 75 आई को लेकर भी कुछ डिसाइड नहीं किया गया, इसलिए हम अब से ये नहीं कह सकते हैं कि भारत किस तरीके से फ्रांस के साथ आगे बढ़ेगा और फ्रांस का भागीदारी क्या सिर्फ प्रोजेक्ट 75 आई में होगा या फिर इंडिया के इंडिजीनियस SSN में होगा या फिर भारत द्वारा अपने इंटरेस्ट के क्षेत्र को आगे बढ़ा के कुछ नया प्रोजेक्ट में भी फ्रांस के साथ आगे बढ़ा जाएगा। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं हम Barracuda class के Submarine के बारे में। दोस्तों, Barracuda class के Submarine असल में कई कई जगह में Suffren-class के Submarine के नाम से भी पहचाना जाता है। दोस्तों, ये Submarine असल में 4700 से लेके 5300 टन भारी भरकम एक ऐसा Submarine है जिसका सरफेस में वजन करीबन चार हजार सात सौ पैंसठ टन है और पानी के अंदर जाने के बाद वजन करीबन 5300 टन होता है। और दोस्तों, वजन से आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि यह न्यूक्लियर पावर attack submarine के कैटेगरी में सबसे छोटे आकार के या फिर सबसे हल्के वजन के Submarine के रूप में क्यों पहचाना जाता है। अब तक के प्लान के मुताबिक फ्रांस के द्वारा टोटल ऐसे छह सबमरीनों को अपने बेड़े में शामिल करने का इरादा बनाया गया है, जिनमें से एक Submarine ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है और फ्रांस द्वारा पांच अलग अलग सबमरीनों को निर्माण किया जा रहा है। रिपोर्टों के मुताबिक ये जो Submarine है इसका लंबाई 99.5 मीटर मतलब करीबन 326 फीट है, जबकि इसका चौड़ाई करीबन 8.8 मीटर मतलब 29 फीट और ड्रॉट करीबन 7.3 मीटर मतलब 24 फीट है। इसमें प्रोपल्सन सिस्टम के रूप में दो टर्बो जनरेटर ग्रुप 10 मेगावाट वाला टर्बो जनरेटर का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा के फिफ्टीन नामक एक नया जनरेशन के न्यूक्लियर रिएक्टर का इस्तेमाल किया गया है जिसका क्षमता करीबन 1500 मेगावाट है। दोस्तों, इसके अलावा Submarine में इमरजेंसी का भी बंदोबस्त किया गया है और रिपोर्टों के मुताबिक इसमें दो इमरजेंसी डीजल जनरेटर है जिसका हर एक का क्षमता करीबन 480 किलोवाट या फिर 640 हॉर्स पावर है। एक pump jet electronically drive propulsion system का भी इस्तेमाल इसमें किया गया है। दोस्तों, अगर रिपोर्टों को माने तो ये Submarine करीबन 25 नॉट मतलब 46 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से पानी के नीचे तैर सकता है, जबकि पानी के ऊपर ये 14 नॉट मतलब करीबन 26 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है, जो relatively nuclear power attack submarine के रूप में थोड़ा कम है। और इसके रेंज को लेकर कहा जा रहा है कि ये लगातार 10 साल तक पानी के नीचे रह सकता है, पर फूड सप्लाई के बिना ये Submarine करीबन 70 दिन तक पानी में तैनात रह सकता है, लेकिन अगर पानी में इसे फूड सप्लाई किया जाता है तो ये लगातार लंबे समय तक पानी में रह सकेगा। रिपोर्टों के मुताबिक ये Submarine 350 मीटर मतलब करीबन 1150 फीट के गहराई तक जा सकता है।
और इसे ऑपरेट करने के लिए करीबन 12 ऑफिसर और 48 अन्य सेलर्स का आवश्यकता पड़ता है। दोस्तों, सेंसर्स के सेट को अगर देखा जाए तो इसमें हल और फ्लैंक सोनर का इस्तेमाल किया गया है और साथ में कई तरीके के अन्य इक्विपमेंट जैसे कि electronic warfare system, defence management system इसमें इस्तेमाल किया गया है। हथियारों को अगर देखा जाए तो इसमें टोटल चार पाँच सौ तैंतीस मिलीमीटर मतलब 21 इंच के टॉर्पेडो ट्यूब है और इसके स्टोरेज में 20 स्टोरेज रैक है जिसमें Scalp naval missile, Exocet mod two missile, A three S M Mica missile, F twenty one heavy torpedo और एफ जी ट्वेंटी वन माइन को स्टोर किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।